Hello friends, cooking with passion में आपका स्वागत है। आज मैं शिमला मिर्च और आलू की सब्ज़ी बनाऊंगी और ये हम बहुत ही यूनिक तरीके से बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने आलू शिमला मिर्च को कट कर लिया है। इसके बाद मैंने जीरा, सरसों और सौंफ डाली है। इसके बाद प्याज मिर्च डाल दिए हैं। इनको अच्छे से हम फ्राई करेंगे और मैंने जिंजर पेस्ट डाला है और सूखी हुई दो तीन मिर्च डाली है। अब हम इनको अच्छे से तलेंगे। फिर मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है, हल्दी पाउडर डाला है और धनिया पाउडर डालूंगी। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम मसाले को तलेंगे। इसके बाद मैंने नमक डाल दिया है और फ्रेंड्स, हमको मसाले को मीडियम फ्लेम पर ही तलना है क्योंकि नहीं तो ये जल जाएगा, इसलिए। अब हमारा मसाला अच्छे से तला गया है। इसके बाद मैंने इसमें टमाटर डाल दिए हैं। टमाटर को भी हम अच्छे से गलने तक पकाएंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड कमेंट ज़रूर करें कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही है। इसके बाद मैंने आलू डाल दिए हैं। आलू थोड़े कड़क होते हैं, इनको हम इसलिए पहले डाल रहे हैं जिससे ये अच्छे से पक जाएंगे थोड़े। अब मैंने पानी डाल दिया है जिससे आलू नीचे लगेंगे नहीं। और अब इसके बाद मैंने दो से तीन मिनट इसको अच्छे से कुक कर लिया है। ये थोड़े आधे पक गए हैं, फिफ्टी परसेंट हमको आलू को पकाना है। इसके बाद हम शिमला मिर्च डाल देंगे। तो इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद हम इसको पकाएंगे। पाँच से आठ मिनट हमको इसको पकाना है। हरी धनिया डाल देंगे और हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, आप ज़रूर ट्राई करें और बताएं मेरी रेसिपीज़ कैसी लगी है। Thanks for watching.